जी नमस्कार स्टुडेंट तो आज जो मॉर्निंग में एक्जाम हुआ था 10 नवंबर को तो उसकी जो लिस्निंग आई थी उसका पहला सेक्शन काफी एजी था सेकिन में MCQ मॉडरेट थे और थर्ड में भी MCQ मॉडरेट लेवल के थे फॉर्थ वाले में ब्लैंच थी वो भी टेबल का जो स्टेटमेंट है वो आपको पढ़के सुना देता हूँ उसमें आया था the graph shows the fishing industry in European country into four indicators ये कुछ लोकेशन पे टेबल आया है में भी हो सकता है कुछ अधर लोकेशन पे थोड़े बहुत question change भी हो सकते हैं क्योंकि students बाद में comment करके बोल देते हैं कि sir ये नहीं आया था तो में भी थोड़ा बहुत different भी हो सकता है और अगर हम बात करें writing task 2 की तो वो agree disagree जैसा हमने पहले predict किया था उसकी आने के chances रहते हैं तो वो आया था आपको whether or not someone achieves their aims is mostly by a question of luck to what extent do you agree or disagree बहुत easy था और इसकी detailed वीडियो भी हम बनाएंगे reading और listening की आंसर भी बहुत जल्द आपको next video में मिल जाएंगे और आप channel को जरूर subscribe कर लिए क्योंकि आने वाली videos में हम prediction करेंगे 19 October 19 November की और 26 November की और December में जो exam होने वाले हैं उसके ओपर भी हमने video बनाना है कौन सा exam easy रहेगा तो आप लोग प्लीज चैनल को subscribe कर लिजे और किसी भी student को अगर reading का PDF चाह कर सकते हैं किसी student को online classes चाहिए वो भी मेरे साथ join कर सकते हैं बिल्कुल affordable rates के उपर आपको जो हैं वो classes मिल जाएंगी thank you so much मिलते हैं next video में